दोस्तो हमारी हमेंसा कोसिस रहती है कि हम आपके लिए यूनिक यूनिक या फिर नई नए बिजनेस आईडिया लेकर के आएं जिनकी साहिता से आप अपने घर से ही अपना रोधगार शुरू कर पाएं अक्सर क्या होता है कि जो भी लोग बिजनेस सुरू करना चाते हैं तो की सायता से आप अपने घर से ही बिजने सुरूब कर सकते हैं अगर आपको नहीं पता है कि काम कैसे करना है कहां से मशीन लेना है रो मटेल जो होता वो कहां से होना है तो दोस्तों इन सारे सवालों के जवाब आपको आज के वीडियो में मिलने वाले हैं क्योंकि आज मैं आप आपको ले करके आ गया हूं सब्सक्राइब कोई ट्रेडर नहीं है डार्यक्ट मनुफैक्ट्यर के पास जहां से आपको सस्ती कीमत मैं यानि कि कम पैसे में मशीने मिल जाएंगी और मशीने भी आप देख सकते हो कुछ इस तरह की छोटी-छोटी मशीने होती हैं इनको आप कह आपको पूरा बताएंगे तो आपको डिश नहीं आप को स्क्राइब देकना है नहीं तो जरूरी जानकारी अपसे मिंज़ हो जाएगी तो ज्याला देर करते गई पोड़ा में पर जांते हैं इस पेड़क करने बड़ता हूं। इन इनको एक भी मिनिट बटना है। अगर आज मशिन लगाना चाहते हैं। आज से मशिन सब्सक्राइब से आज स्टार्ट करना काुछ है। दो से और मशिन को पड़ता है। बहुकु और बाहर के देखों से हर किसी के लिए पॉसिवल नहीं होते हैं और एम पायर है खरीद में आप तो वह यह इन प्रशीय खरीद के लिए अपना है तो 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 आपको टेंशन लेने के जरोत नहीं है अगर बजने सुरू करते हैं तो जब प्रोड़क्ट रेडी होता है तो इसको कहा और कैसे सेल करेंगे उसके लिए भी कमपनी ट्रेनिंग देगे बताइगे किस तर से पैकिंग होता है कैसे बॉक्स बनते है शारा कमपनी प् तो आपको ओन लाइन ओफ लाइन सारी ट्रेनिंग के साथ साथ यह भी बताएगी कि आपको जो माल रेडियो गा उसको आपको कहा और कैसे बेचना है तो आपको माल बेचने की भी टेंशन नहीं लेनी है और मशीन जैसे के हम बता रहेते इंट्रो में ज्यादा बड़ी नह उसी इजली पे चलती है वन एच्प का मोटर लग रहा है इसमें सिंगल तो कहीं भी नॉर्मली लगा सके चला सकते हैं अचा इस काम को करने के लिए कोई लाइसन्स वगरा की जरूत रहती है तर एक दो मशीने लगाते हैं जहां पे 10-20 मशीने लगाते हैं लोग तो आपको लाइसन्स जरूत पड़ता है जरूत बिल्कुल दोस्तों अभी जब आप काम शुरू करते हैं तो आपका काम उतना बड़ा नहीं होता है कि आपको लाइसन्स के बारे में सूचना है आपका कम जब धीमे बड़ा होने लगे तब आपको अपने लाइसन्स जी बगारा आद क्योंने जाना चाहाब कि इन कोुहारा यह विचनेश की अश्याया तो जाना चाहाँ आफ करिया थू जिसके यह क्वारे में हम बात कर रहे हैं यह को अगर्फ्रेस करते हैं कम पले ह हिंदू हैbus दुम को ईक वह बहुत है खार जाती से हो अभर लोग फे अब हो कर दो कर दो तो अभी आपने डेमो देखा और आपको पता से लिगा कि अगर बस्ती को किस तर ऐसे बनाया जाता है तो अभी मैं यह जाना चाहूंगा कि जो इसका राव मट्रील होता है जो कहा से मिलेगा अब इसका राव मट्रील के बास राव में बने जाती है तो इसको सेल कहा करना होता है तो अपने चोटे मौड़े मार्केट कहीं तो हर घर में उनने वाला पॉड़क्त है बिलकुल इसकी वजरौत सभी घरों में आप कहीं भी किसी भी शौक पे जाओगे तो आपको वहाँ अगर अगर आपके विवर्स के पास कम बजट भी है 15-20,000 रुपय आना तो हमार बास मैनुगल मशीन भी अगर बस्ती की वह बिना बिजली से चलती है और भी मशीन लेका को स्टाट कर सकते हैं जैसे कि आप बता रहे हैं आपके बास मैनुग मशीन भी है तो इसकी कीमत कितनी है और अभी अब आप वीडियो में देखाई ए उसकी कीमत कितनी है मैनुग मशीन है तो अब आर बास 15,000 रुपय का मिल जाएग अगरबती में जरूरी होती है जो पैकेजिंग मठेल होता है वो सब सारा कंपनी उनको इनको डारेट जहां बनती है तो आपको अहां का नंबर मिल जाएगा आपके स्टेट से ही उनको रौ मेट्रियल हो बॉक्स और प्रेटिंग वाले का सारा प्रोवाइड सर इसके लाब अगरानिटी के साथ फस्ट ताम ही देखने को मिलेगा या डारेक्ट वह मैंने फेक्ट्टर के पास और मशीन किस तरह से बनाया जा रहा है कौन कुण सी मशीन डारेक्ट में प्रेक्ट्र से पर्चेस कर दक्ते हो गए हमारा पार्ट्स होते हैं ठीक है बागी मैं आगे इसमें आप दोना पतल बना सकते हो अपना इस सिलिपर मशीन आप चपल बना सकते हो इस मशीन से अब देख रहा है बागी आप सामने देख रहा हूंगे हमारा यह कपूर मशीन है जो कि अभी जाने के लिए तैयार है पैक होड रखी है यह कपूर की मशीन है इसमें आगे म अब बना सकते हो। यह जो आप सामेने देख भूचे हो, गिए एमारा कपोर की मछीन है इतर आप देख सकते हैं यह ह् मुझे। है कंश्टर्मर कोई १ा nhưng तुय tsaka तो सारा कुछ हम लोग चेक करके हैं और कस्टमर को ट्रांपर लगवाते हैं मशीन को अगर बत्ती मशीन की बोडी है काफी सारा आप देख रहे होंगे इस तरह से बोडी तयार होती है और उसके आगे हमें आपको दिखाना चाहूंगा ये डोना पततल की मशीने का मातर है चाहनुर मार् बत्र फद्ट का मशीन का जो सामने आप देख आप डेख थी तो अब दिखे और आप फ opposite कि मशीन की है इडरी का क्या नाम है और एडरेस क्या है वो थोड़ा से बताये हैं कि आपने दीखा हूँ हमारे कंपणी की नाम है छोते इंडस्त्री और हमारा जो अथसे awakened दिली में ओफिस है'Mंज और में चैन्द केरा है अगय परहां दिली निख लोल में तो धेंatां तोफ अगर लिच को ओनिति करो रहें जिस्सें कि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं आप से फिर किसी नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्का